वेलकम दोस्तों। दोस्तों आज के हम बातचीत करने वाले कि आपको credit card का billing cycle को कैसे चेंज करना है, इसके बारे में हम इस वीडियो में बातचीत करने वाले हैं। तो चलो सबसे पहले आपको imobile pay जो एप्लीकेशन है प्ले स्टोर में मिल जाता है, उसे आपको इंस्टॉल करना है, एक्टिवेट करना है। अगर आपने एक्टिवेट नहीं किया तो इसलिए ऊपर मैंने वीडियो बना रखा है, आप लगे तो देख सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको देख सकते हो, यहाँ पर आपको माई क्रेडिट जो ऑप्शन दिखाई देता है तो उसे लिंक करवाना पड़ता है। और उसके बाद यहाँ पर आपको मैनेज ऑप्शन पर जाना है। मैनेज ऑप्शन पर जाने के बाद थोड़ा सा नीचे जाना है। अब यहाँ पर आपको दिखाई देगा option view and manage billing cycle, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो आपका credit card नंबर दिखाई देगा, कस्टमर नेम दिखाई देगा और करंट मेरी billing cycle date दिखाई देगा। तेरा जैसे कि मेरा 23 जनवरी 2022 है, तो आपको डिजायर्ड क्या चाहते हो तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। जो भी हाईलाइट डेट है वो आप सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि 25 एक का भी सेलेक्ट कर सकता हूँ, 12, 14, 16, 18, 20 और 25 और 28, इसमें से कोई भी डेट मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ, आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको जो हाईलाइट डेट दिखाई देती है उसमें से एक डेट को आपको चुन लेना है। आपके हिसाब से आपको देखना है कि billing cycle कब हो जाता है, आपका पेमेंट या आपके पास पैसा कब आता है आपके मंथली बेसिस पर, उसके हिसाब से आप billing cycle को चेंज कर सकते हैं ऑनलाइन तरीके से। तो उसके बाद यहाँ पर billing cycle सबमिट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको सिंपली सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद इमीडिएटली वन मिनट के अंदर आपका जो भी ये डेट है इमीडिएटली चेंज हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप हम सिंपली ओके ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और ओके ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फिर से होम पेज जाएंगे। होम पेज पर जाने के बाद फिर से मैनेज ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, उसके थोड़ा सा नीचे आएंगे और फिर से view and manage billing cycle option पर क्लिक करेंगे। देख, देख सकते हो करंट billing cycle मेरा जो है पहले 23 जनवरी था, आज 25 जनवरी हुआ है, मैंने चेंज किया है। इस तरीके से आप आसानी से विद इन वन मिनट के अंदर आपका billing cycle का डेट चेंज कर सकते हो। तो दोस्तों।